इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तबाएं अब चोरी के केसेज आपने बहुत सुने होंगे लेकिन ग्रेट अनोइडा में हुई जिस चोरी की रिपोर्ट आपको दिखाने जा रहे हैं उसे देख और सुनकर आप दंग रहे जाएंगे आपको यकीन करना मुश्किल हो जाएगा कि चोरू ने कुछ घंटों में कैसे 40 किलो सोना पार कर दिया तिली के करीब इतिहास की सबसे बड़ी चोरी 40 किलो सोना और साड़े छे करोर कैश ले उड़े चोग मालिक ने रिपोर्ट तक नहीं कराई दर्ज आप महिने की तलाशी अब भसे सोना चोर पुलिस हैरान है शातिर चोर 40 किलो सोना और करोरो रुपे ले उड़े और किसी को भनक तक नहीं लगी किसी ने इसकी रिपोर्ट तक दर्ज नहीं कराई सवाल है कौन है इस सोने का मालिक कहां रखा था 40 किलो सोना क्यों इसके मालिक ने नहीं कराई चोरी की रिपोर्ट दर्ज इन सवालों का जवाब जानने के पहले पुलिस की गिरफ्त में खड़े चोरी के इन आरोपियों को गोर से देख लीजे ये बिन्टु शर्मा, नीरज, जैसिंग, राजन, अरूर और अनील हैं जो अब पुलिस के शिकंजे में हैं लेकिन इनके दो साथी अभी भी फरार हैं जिनकी पुलिस को तलाश है इन शातिर चोरों ने कैसे 40 किलो सोना और 6.5 करोड कैश गायब कर दिये क्रनलोजी समझाएं उसके पहले चोरी का स्पॉर्ट देख लीजिए हलाकि किस फ्लैट से चोरी हुई रहस्य अब भी बना हुआ है 2020 सितंबर के अंदर यहां पर चोर आते हैं गोपाल नाम का शक्स जो है वो उन्हें लेकर आता है वो लिफ्ट से एक फ्लैट के अंदर जाते है बड़ी संख्या में जो गोल्ड और कैश उस फ्लैट के अंदर रखा हुआ था चोर उसे लेते हैं और मौके से फरार हो जाते हैं बताया जाता है कि इस गैंग के दस लोग इस सोसाइटी के अंदर चोरी की वारदात को अंजाम देने के लिए यहाँ पर पहुँचे थे लेकिन सबसे बड़ी बात उसके बात जो चोर थे वो शांत बैट जाते हैं उनसे बड़ी संख्या में सोना रिकवर किया गया है इसके लावा कैश रिकवर किया गया है लेकिन इस पूरे केस के अंदर क्योंकि इस फ्लैट के अंदर से चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया था वो फ्लैट कौन सा है इसकी शिनात अभी तक पुलिस नहीं कर पाई है चोरों का बकायता लेकर आया गया यहाँ पर लेकिन उनको भी यह नहीं पता है कि आफिर किस फ्लैट के अंदर वो पहुँचे थे क्रेडर नोईडा की इस चोरी की डिटेल चौकाने वाली है अब तक जो पता चला है उसके मताबिक सितंबर 2020 में नोईडा के एक फ्लैट से नौ चोरों ने हाथ साफ किया इतनी बड़ी मात्रा में गोल्ड और कैश की जानकारी चोरों को फ्लैट के के अटेकर ने दी थी किया टेकर को इसके जानकारी किसले पांडे के ड्राइवर ने दी थी आठ महिने तक इस चोरी की किसी को खबर तक नहीं थी क्योंकि इस अकूदधन के मालिक ने इसके रिपोर्ट दर्ज granular की नहीं कराई जनकारित तब मिली जब चोरों में ही आपस में बटवारे को लेकर पूट पड़ गई पूरे पूछाज से निकल के आई उसमें से हम लोगों को मिला करके छे लोगों को अब तक एरेस्ट किया है और उन लोगों से काफी मातरा में गोल्ड एराउंड थरीन पॉइंट नाइज जिरो नाइन केजी गोल्ड और फिटी सवन लैक कैस प्लस वन पॉइंट टेन करोड एक करोड दसिलाक रुपे की रिष्टी के पेपर हम लोगों ने इन लोगों से बरामत किये हैं लगबग 8.25 करोड खुब पुलिस चोरों तक तो पहुंच गई, पुलिस ने चोरों से अब तक करिब 14 किलो सोना और 77 लाग कैश बरामद ही कर लिया है, लेकिन ये अब तक पता नहीं चल सका है कि सोने का मालिक कौन है, अब तक जो जांच में सामने आया है, वो ये तस्वीर है, किसले पांडे की, पुलिस को तफ्तिर्ष में पता चला है कि किसले के फ्लैट से ही चोरी हुई है, लेकिन चुकि इतनी बड़ी मातरा में सोना और कैश घर में नहीं रखा जा सकता, इसलिए किसले पांडे ने पुलिस में चोरी की रिपोर्ट ही दर्ज नहीं कराई, किसले के बारे में पुलिस पुलिस को किसले पांडे की ग्रेटर नोड़ा में कई संपतियों का पता चला है किसले की पतनी ग्रेटर नोड़ा के ही एक पॉश सोसाइटी में रहती है लेकिन पुलिस को यहां भी पूश्दास में कुछ खास हाथ नहीं लगा जो हम लोगोंने पूश्दास करके निकाला कि आखिर में एक पैसा था किसका कहां से आया उसमें दो विक्तियों के नाम सामने आये हैं एक रामनी पांडे और एक किसले पांडे उनके लड़के इनों के बारे में यह बताया गया कि इनके खिलाफ काफी मुकदमे पंजुकरित हैं डैली गुरगाओं वगर हमें और यह जो सुचना इस गैंग को मिली थी जिन लोगों ने एक जगह फ्लैट गेटर नोड़ा में है जहां पर यह सारा ब्लाक प्रॉपर्टी रखिय हुई थी उसको उन लोगों ने जहां से स्टील किया था चुराया था उस जगह के बारे में यह बताया है कि यह सारे के सारे यह रामनी पंडे और किसलय पंडे के हैं तो यह बेसिकली जो जो गैंग था उसने मुझे बताया है उसके बाद हम लोगों ने जब इनको सबस्राइब करना सुरू किया नमस्ते मैं हूँ मिनाक्षी जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूलें जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ